माता रानी दोस्तों, मैं नीता neeta Vikram चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। माता रानी के नाम का जयकारा लगाएं, कमेंट सेक्शन में जय माता रानी, ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखिए। आपकी सभी मनोकामनाएं श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा से ज़रूर पूरी होंगी। दोस्तों, विष्णु भगवान के प्रिय वार गुरुवार एवं प्रिय तिथि एकादशी की तिथि के दिन जो भी मनुष्य श्री हरि विष्णु भगवान का पूजन अर्चन करते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं स्वयं श्री हरि विष्णु भगवान पूर्ण करते हैं। उन्हें कार्यों में सफलता प्राप्त होती है, जीवन में सभी तरह के सुख सौभाग्य प्राप्त होते हैं। भविष्य पुराण में बताया गया है कि
अनेक कर्म निर्बंध ध्वंसिनं जलशयनं नतो अस्मि मधुरावासं माधवं मधुसूदनम। नमो वामन रूपाय नमस्ते अस्तु त्रिविक्रम नमस्ते मणिबंधाय वासुदेव नमोस्तुते। नमो नमस्ते गोविंद वामनेश त्रिविक्रम अधोधन संशयं कृत्वा सर्वकामप्रदो भव।
दोस्तों, इस तरह से उत्तर पर्व में श्री हरि विष्णु के वामन रूप की प्रार्थना करी गई है, जिसके अनुसार भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसे हम सभी वामन एकादशी, परिवर्तनी एकादशी, जय झुलनी एकादशी कई नामों से जानते हैं, इसे दोस्तों विजया एकादशी भी बताया गया है। इस एकादशी पे श्री हरि विष्णु को प्रसन्न करने के लिए एक चुटकी हल्दी का उपाय आपको अवश्य करना चाहिए। इस उपाय के करने मात्र से आपके घर में धन धान्य सुख सौभाग्य सभी तरह के फलों की प्राप्ति आपको होने लगती है। दोस्तों, neeta Vikram चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करिए। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और बाजू बनी हुई घंटी अथवा बेल के आइकन को प्रेस करिए और व्रत त्योहारों संबंधी सभी जानकारियाँ निःशुल्क प्राप्त करिए। आज का वीडियो यदि आपको अच्छा लगेगा तो इसे लाइक करिए, अपने परिवार एवं मित्रों के साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए, इससे आपको धर्म का लाभ होगा। दोस्तों, ekadashi vrat कई तरह के पापों का नाश करने वाला बताया गया है। इस दिन पे जो भी स्त्री अथवा पुरुष व्रत रखते हैं और श्री हरि विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी का पूजन अर्चन करते हैं, उनके जीवन में सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है, सभी तरह के कष्टों से मुक्ति मिलती है। इस दिन पे व्रती स्त्री पुरुष को सुबह के समय जल्दी उठना चाहिए, स्नान इत्यादि कार्यों से निवृत्त होके श्री हरि विष्णु भगवान का पूजन करना चाहिए। पूजन में काले तिलों का प्रयोग, तुलसी दल का प्रयोग, पीले रंग के पुष्पों का प्रयोग और पीले रंग के मिष्ठान का प्रयोग करे जाने से विष्णु भगवान शीघ्र प्रसन्न होते हैं और आपकी जो भी मनोकामनाएं होती हैं उन्हें वह जल्दी सुन लेते हैं।
जैसा कि इस एकादशी का नाम वामन एकादशी है, यह मैंने आपको शुरू में जो श्लोक सुनाया था उसके अनुसार दोस्तों इस दिन पे जो व्रत रखता है और भगवान का वामन रूप में पूजन करता है उन्हें तीनों लोकों का धन प्राप्त होता है और तीनों लोकों की सुख सौभाग्य के आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होते हैं। इस दिन पे विष्णु भगवान का पूजन आपको यथाविधि जैसा भी आपसे बनता है उस तरह से करना चाहिए। एकादशी तिथि में आप विष्णु भगवान को प्रसन्न करने के लिए एक सुंदर तिलक का निर्माण कर सकते हैं। चंदन ले लें, चंदन में थोड़ा सा हल्दी, थोड़े से केसर के धागे मिलाकर आप अच्छा सा मस्तक पे लगाने वाला टीका तैयार कर लें। इसे श्रीहरि विष्णु माँ लक्ष्मी को लगाना चाहिए। जैसा कि अभी गणेश उत्सव चल रहा है तो गणपति भगवान को भी यह टीका अवश्य लगाना चाहिए। साथ ही साथ इसमें काले तिलों का प्रयोग करा जाना चाहिए, चावल का प्रयोग नहीं करा जाता है। इस तिलक को श्रीहरि विष्णु भगवान को अर्पित करने के बाद स्वयं भी इसी तिलक को अपने मस्तक पे धारण करना चाहिए। ऐसा करने से श्रीहरि विष्णु भगवान का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। दोस्तों अब एक लोटा जल आप ले लें, उसके अंदर थोड़ा सा गंगा जल डाल लें और उस जल में भी इस तिलक की कुछ बूंदें आपको डालनी चाहिए। इसके पश्चात अपने घर के मुख्य द्वार के बाहर जाके सभी जगह थोड़ा-थोड़ा इस जल को छिड़कते हुए घर के अंदर सभी जगह इस जल का छिड़काव करें। ऐसा करने से आपके घर में यदि किसी भी तरह की नकारात्मक ऊर्जा है, किसी भी तरह की कोई नेगेटिविटी है तो वो समाप्त हो जाती है। घर के लोगों के जो कार्य हैं वो बनने लगते हैं, घर में सुख सौभाग्य आता है, सभी तरह की मनोकामनाएं लोगों की पूर्ण होने लगती हैं। यदि आप चाहते हैं घर के सभी लोगों को एकादशी का उत्तम फल प्रदान हो तो आपको यह तिलक घर के सभी लोगों को मस्तक पे धारण करना चाहिए। इस तिलक के धारण करने से आपको सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है, क्योंकि दोस्तों हल्दी सौभाग्य का कारक होती है। चंदन को मस्तक पे धारण करने से शीतलता आती है और जो भगवान श्री हरि विष्णु का धारण करा हुआ तिलक धारण अपने मस्तक पे करता है उसके जीवन में सुख सौभाग्य बढ़ता है। जिस प्रकार भगवान श्री हरि विष्णु ने कृष्ण रूप में अपने सर पे मोर का पंख धारण करा है, जिसे धारण करने से सभी तरह की नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाती हैं, उसी तरह जो पुरुष अपने मस्तक पे इन चीज़ों को धारण करते हैं उनके जीवन में सदैव सुख सौभाग्य बना रहता है। जीवन में कभी भी नकारात्मकता, निराशा आती नहीं है। ऐसा करने से आपके जीवन में सुख सौभाग्य दिनों दिन बढ़ता जाता है।
इस दिन पे दोस्तों आपको तुलसी का सेवन नहीं करना चाहिए, ना ही तुलसी के पौधे को तोड़ना चाहिए। इस दिन पे आपको केवल तुलसी माता का पूजन करना चाहिए। शाम के समय जबकि सूर्य अस्त होने वाला हो, उस समय पे आपको तुलसी माता के सामने शुद्ध देसी घी का दिया लगाना चाहिए। इस दिए को लगाने के बाद आप वहां खड़े होकर श्री हरि विष्णु के नामों का जाप कर सकते हैं या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। एकादशी के दिन पे विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना अथवा विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ को सुनना अति फलदायी बताया गया है। दोस्तों, इस बार यह एकादशी वामन एकादशी है, इसलिए इस दिन पे आप विष्णु भगवान को एक यज्ञोपवित्र, एक कमंडल और जिस प्रकार वामन अवतार में भगवान ने छाता अपने हाथ में धारण करा हुआ था, वह सभी चीज़ें यदि आप अर्पित करते हैं और इन चीज़ों का दान करते हैं तो आपको अति सुंदर फलों की प्राप्ति होगी, ऐसा स्वयं भविष्य पुराण में वर्णन करा गया है। इस दिन भगवान का व्रत करने से और वामन अवतार की कथा का श्रवण करने से वामन अवतार रूपी भगवान श्री हरि विष्णु का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। जिस प्रकार भगवान ने वामन रूप धारण करके बाली से तीन पग भूमि की याचना करी और उसके बाद उसका सब कुछ श्री हरि विष्णु को उसने समर्पित कर दिया और स्वयं वह पाताल लोक में चला गया। इस कहानी से आप सभी को यह शिक्षा मिलती है कि कभी भी किसी को दान पुण्य का अभिमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह सारी सृष्टि श्री हरि विष्णु की बनाई हुई है। जब भी कोई भी इंसान अपने जीवन काल में दान पुण्य करके उसका अभिमान करता है तो उसकी गति बाली के समान ही होती है। इसलिए एकादशी का व्रत करने वाले हर मनुष्य को इस बात का ज्ञान होना चाहिए कि आपको जो भी कुछ भगवान ने दिया है यह उनकी इच्छा मात्र है कि आप दान पुण्य करें और अच्छे कर्म करें, परंतु उन अच्छे कर्मों को करने के बाद यदि आप उन कर्मों का व्याख्या सभी तरफ करते हैं और अपने बड़बोलेपन से अपने कर्मों को दूसरों को बताते हैं तो भगवान की इच्छा होने पे वह धन पुनः लुप्त हो जाता है और लोगों को कई तरह के कष्ट भी भोगने पड़ते हैं। इसलिए अपने किए हुए किसी भी इस तरह के पाप के लिए आपको क्षमा मांगनी चाहिए और अपने दान को करने के बाद बड़बोलापन करते हुए कभी उसे दूसरे को नहीं बताना चाहिए, वरना आपके दान का फल तो विलुप्त हो ही जाता है, साथ ही साथ आपको कई तरह की हानियों का सामना भी करना पड़ता है। इस प्रकार श्री हरि विष्णु का ध्यान करिए, अपने जीवन को भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में समर्पित करते हुए अच्छे कार्यों को करिए। नित्य प्रतिदिन भगवान के शुभ श्लोकों का स्मरण करने मात्र से इंसान इस मृत्यु लोक में जो भी कष्ट भोगते हैं उन सभी कष्टों का निवारण होता है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय द्वादश अक्षरीय इस महामंत्र का जाप जो स्त्री या पुरुष निरंतर करते रहते हैं उन्हें भगवत कृपा बहुत ही आसानी से प्राप्त हो जाती है। श्री हरि विष्णु भगवान के भक्तों को ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय इस मंत्र का निरंतर जप करते रहना चाहिए। जिस दिन आप व्रत रखें उस दिन यत्न पूर्वक इन मंत्रों का सभी कामों को करते हुए आपको जाप करना चाहिए। जो लोग इस समय पे धन की कमी के कारण परेशान हैं उन्हें सुबह के समय अपने नहाने के जल में थोड़े से काले तिल आंवला डाल के स्नान करना चाहिए। इस प्रकार से स्नान करने से माँ लक्ष्मी आप पे प्रसन्न होती हैं, धन धान्य सुख सौभाग्य प्राप्त कराती हैं। दोस्तों, एकादशी का व्रत बहुत ही आसान है। इस व्रत को सभी स्त्री पुरुष सुगमता के साथ कर सकते हैं। इस व्रत के करने मात्र से जिस तरह के पुण्यों का संचय होता है वह पुण्य न केवल इस जन्म में बल्कि जन्मा जन्म जन्मांतर तक आपके पुण्यों का संचय बना रहता है और उसका सुख आप भोगते हैं। इसलिए इस व्रत को आप सभी को करना चाहिए। श्री हरि विष्णु भगवान के नाम का जयकारा लगाना चाहिए। सत्संग में भगवान के नाम की महिमा सुननी चाहिए। रात्रि के समय भगवान के नामों का भजन कीर्तन करना चाहिए और जाप करना चाहिए। दोस्तों, इस प्रकार से इस छोटे से उपाय को करने मात्र से विष्णु भगवान की अद्भुत कृपा आप सबको प्राप्त होगी। उम्मीद करती हूँ एकादशी के व्रत में आप सब कोई भी गलतियां नहीं करेंगे और भगवान नाम का स्मरण जाप करते रहेंगे। इस प्रकार से आपका एकादशी का व्रत संपूर्ण होगा। आप विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। आज का वीडियो यदि आपको दोस्तों पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, अपने परिवार और मित्रों के साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए। अगला वीडियो लेके मैं आपसे जल्द ही मिलूंगी। तब तक neeta Vikram फैमिली चैनल को जाके सब्सक्राइब करिए और वहां पे अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहिए। इसी प्रकार मुझसे जुड़े रहिए। नया वीडियो लेके आपसे जल्दी मिलती हूँ। तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों, अपना ख्याल रखिए। जय माता रानी।